हेलो अगेन, मैं आपका दोस्त अनुज आपका फिर से स्वागत करता हूं मेरे channel organic and hydroponic urban GrowPro पर। यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो नीचे दिए गए आइकॉन पर सब्सक्राइब जरूर करें और बेल नोटिफिकेशन बटन को ऑन रखें ताकि मेरे आने वाले वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिले। खरबूजा या टेटी या सक्करटेटी गर्मियों की सीज़न में बहुत ही पसंद किया जाने वाला फल है। वैसे खरबूजे की बहुत सारी वैरायटी अवेलेबल है जो अलग अलग एरिया के हिसाब से अलग अलग है, बट मेजर वैरायटी में हम देखा जाए तो एक जालीदार वैरायटी होती है, दूसरी ग्रीन, बाहर से ग्रीन और अंदर से ऑरेंज पल्प वाली वैरायटी है, और तीसरी आ, पीली, बाहर से पीली और अंदर से ग्रीनिश कलर के मावे वाली वैरायटी है जो मोटे तौर पर उसको डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। खरबूजा उगाना बहुत ही आसान है। खरबूजा खेत में भी उगा सकते हैं हम या उसको गमलों में भी उगा सकते हैं। हम आपको बताएंगे उसको ऑर्गेनिक तरीके से कैसे उगाए या हाइड्रोपोनिक तरीके से कैसे उगाए। खरबूजा उगाने के लिए हमें गर्मियों की सीज़न का वेट करना पड़ेगा। जब हमारा टेम्परेचर 20 डिग्री सेंटीग्रेड से जब ऊपर चला जाता है तब खरबूजे के बीज आसानी से उगते हैं। खरबूजे की बेल 40 डिग्री तक का टेम्परेचर भी बर्दाश्त कर लेती है। तो हम अभी देखेंगे खरबूजे को कैसे उगाया जाए। खरबूजे को उगाने के लिए हम इसको या तो सीधा प्लांट कर सकते हैं या उसको प्रो ट्रे में भी ग्रो कर सकते हैं। अभी हम आपको प्लांट करने से पहले वाली विधि बताएंगे, जिसमें हम क्या करेंगे, हमारे पास ये जालीदार खरबूजे के बीज है। हम कुछ बीज लेंगे, उसको एक प्लास्टिक के बाउल में ले लेंगे और इसको थोड़ा पानी ऐड करेंगे और उसको ओवरनाइट छोड़ देंगे एक रात के लिए, ताकि इसके बीज भीग के तैयार हो जाए। इसके बाद इसको आगे जर, प्री जर्मिनेट कराएंगे, जिसको हम आगे वीडियो में आपको अपडेट करके बताएंगे। पूरी जानकारी पाने के लिए वीडियो को अंत तक देखें। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो मुझे लाइक ज़रूर करिए। मेरी दी हुई जानकारी उपयोगी लगे तो उसे शेयर ज़रूर करें और आपकी राय और सुझाव कमेंट बॉक्स में लिखें। और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए नीचे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब हमारे बीज पूरी तरह भीग चुके हैं। हमने इसको ओवरनाइट 12 घंटे के लिए भिगोने के लिए रखे थे। अब जर्मिनेशन प्रोसेस स्टार्ट करने के लिए हमें इसमें से सबसे पहले एक्स्ट्रा पानी निकालना पड़ेगा। सो हम इसमें से सारा एक्स्ट्रा पानी निकाल रहे हैं।
तो ये हमने सारा पानी, एक्स्ट्रा पानी निकाल दिया। अब हम इसमें प्रोटेक्शन, फंगस से जो फफूंदी से जो डिजीज़ आते हैं उसके प्रोटेक्शन के लिए इसमें हम ट्राइकोडर्मा पाउडर को थोड़ा ऐड करेंगे। उसके साथ हम ज़मीन जन्य फफूंदी से लगने वाले रोग और कृमि से बचाने के लिए उसमें सुडोमोनास फंगस को भी थोड़ा सा ऐड करेंगे। सो ये दोनों फंगस के उससे हमें बीज का उपचार करना है अच्छी तरह। जब हमारी सीड कोट अच्छी तरह लग जाए इस पर, उसके बाद हम इसको एक जूट के कपड़ा जो हमने ऑलरेडी भिगो के रखा है उसके ऊपर फैला लेंगे। ये हमने बीज फैला दिया अभी इसके, और इसको अभी ढक लेंगे। ढकने के बाद हमारे पास ये प्लास्टिक का एयरटाइट डब्बा है जिसके अंदर इसको हम रख लेंगे ताकि इसकी जर्मिनेशन प्रोसेस चालू हो। ये कवर करने की वजह से इसकी नमी बनी रहती है और जर्मिनेशन अच्छा होता है। हम इसको दो दिन के बाद देखेंगे कि हमारी जर्मिनेशन कैसे हुई है। अब हम देखेंगे हमने जो सीड प्री जर्मिनेशन के लिए रखा था, जो हमने दो दिन पहले रखे थे, आज उसकी क्या कंडीशन है। सो, अभी हम देख रहे हैं, ये हमने ककड़ी के बीज रखे थे और आप देख सकते हैं इसमें अंकुरन शुरू हो चुकी है। ये देखिए, ये देखिए कितना सारा अंकुरन आया है बाहर ये। सो अब हमें इसको नर्सरी तैयार करने के लिए प्रोटे में लगा देना चाहिए। तो इसीलिए हम 98 कैविटी वाली प्रोटे को लेंगे। अभी एक एक बीज को बारीकी से उठा के इसका अंकुरन वाला पार्ट नीचे की ओर रहे, इस तरह कैविटी बना के हल्के से इसके अंदर दबा देंगे ताकि सीड पूरा अंदर चला जाए, ऊपर थोड़ी सी मिट्टी रहे। इस तरह देखिए इसमें भी अंकुरन आ चुका है, इसको भी हम अंदर लगा देंगे।
हमें बहुत सावधानी रखनी है कि जो अंकुरन है उसका कहीं टूट न जाए। सो इस तरह लगाने के बाद हम इसको अभी पानी डालेंगे ताकि वो पौधा इमीडिएटली अपनी जड़ जमा ले।